अस्सलाम वालेकुम, welcome to TechNexa channel. आज मैं हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ, जिसमें आपको मैं ये बताऊंगा कि आप astra के थीम के साथ एक WordPress में वेबसाइट किस तरह से बना सकते हैं, उसको Install करना भी सिखाऊंगा और उसको पूरा पूरा कस्टमाइज़ करना भी सिखाऊंगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। मैं यहाँ पे लोकल को ओपन कर लेता हूँ। लोकल की वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ कि इसको किस तरह से Install करना है। ये बेसिकली WordPress को Install करने के लिए यूज़ होता है। तो मैं यहाँ पे डब्ल्यू पी एडमिन पे जाऊँगा और यहाँ पे हमारा डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा WordPress का, जिसमें हम प्लगइन्स पे जाएंगे और यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करूँगा, जिसमें ऐड न्यू यहाँ पे मैं टाइप करूँगा astra, और यहाँ पे आप देख सकते हैं starter templates Elementor WordPress and Beaver Builder. यहाँ पे इसको हम Install कर लेंगे। अगर यहाँ पे Install हो गया, इसको Install होते ही हम एक्टिवेट करेंगे। गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे Install हो चुका है, यहाँ पे एक्टिवेट भी हो चुका है हमारा ये टेम्पलेट, स्टार्टर टेम्पलेट astra का जो है। तो इसको मैं यहाँ पे astra पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे हम इसके डैशबोर्ड पे क्लिक करूँगा, जहाँ पे यहाँ पे astra का जो है डैशबोर्ड ओपन हो चुका है, जिसमें स्टार्टर टेम्पलेट स्टार्टर टेम्पलेट्स का, जिस पे मैं क्लिक करूँगा तो astra के जो थीम जो प्लगइन है उसके जितने भी जो थीम्स हैं यहाँ पे आ जाते हैं, जो कि जिनमें कुछ प्रीमियम भी हैं कुछ फ्री भी हैं। तो आपकी चॉइस है, आप तो एज ए बिगिनर तो ऑब्वियसली आप फ्री ही चूज़ करेंगे। तो मैं जो है यहाँ से कोई भी थीम सेलेक्ट कर लेता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने मैं ये ये वाला थीम चूज़ कर लेता हूँ, wonderful gift like this one. तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन देता है हमें कस्टमाइजेशन के। तो यहाँ पे हमें लोगो को चेंज करने का ऑप्शन मिला था, मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और अपलोड फाइल्स पे क्लिक करूँगा, सेलेक्ट फाइल्स, और यहाँ पे हमारे पास TechNexa का जो लोगो है मैं यहाँ पे जो है सेलेक्ट कर लूँगा, जो कि यहाँ पे मैंने पेस्ट करना है। यहाँ पे आपका काफ़ी सारे ऐसे ऑप्शन हैं जैसे ऑल टेक्स्ट है, टाइटल इसका, कैप्शन, डिस्क्रिप्शन, ये आप जो है अपनी चॉइस के मुताबिक जो है इसको कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लोगो की आप यहाँ पे विड्थ सेलेक्ट कर सकते हैं, छोटा बड़ा या किस साइज़ में। तो मैं यहाँ पे इसको इस साइज़ में रख रहा हूँ और कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है कलर चेंज करने का, थीम का जो है, तो मैं यहाँ पे कोई भी कलर कर सकता हूँ। यहाँ पे देखें कलर्स चेंज भी हो रहे हैं, तो मैं यहाँ पे ग्रीन चूज़ करता हूँ because it's my favourite colour. और यहाँ पे फ़ॉन्ट चेंज करने का भी ऑप्शन है, तो हम फ़ॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं, जिस जो भी आपकी चॉइस हो, डिपेंड्स अपॉन यू. और यहाँ पे सबमिट एंड बिल्ड my website, तो यहाँ पे बेसिकली अभी ये सेवन परसेंट हो चुका है, बेसिकली वेबसाइट को बिल्ड कर रहा है। लोकल होस्ट पे बेसिकली ये डाउनलोड करता है और उसको जो है हम कस्टमाइजेशन के लिए रेडी करता है।
सो दैट वाज इट. आप देख सकते हैं यहाँ पे कि हमारी जो वेबसाइट है वो कंप्लीट हो चुकी है, इसकी इंस्टॉलेशन और डाउनलोडिंग। तो अब हम व्यू योर वेबसाइट पे क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं हमारी वेबसाइट बेसिकली इस टाइम पे ओपन हो चुकी है। अगर ये हमारे लोकल होस्ट पे जो पूरी वेबसाइट है ये ओपन हो चुकी है, तो कंप्लीट जो है ना ये वेबसाइट है। और यहाँ पे हमने क्योंकि अब इसकी कस्टमाइजेशन करनी है और इसको थोड़ी सी चेंजिंग्स लानी है इसमें, ऑब्वियसली मैं इसको थोड़ा सा चेंज करना चाहूँगा, तो मैं यहाँ पे एडिट विद एलिमेंटर करूँगा। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे हमारा एलिमेंटर ओपन हो रहा है। एलिमेंटर एलिमेंटर जो है बेसिकली एक ड्रैग एंड ड्रॉप प्लगइन है जो कि वेबसाइट्स को इजीली, वर्डप्रेस की वेबसाइट्स को इजीली बनाने में हमारी जो है बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। सो, अब मैं यहाँ पे हेडिंग्स पे आऊँगा और यहाँ पे जो हमारे पास, यहाँ पे मैं इसको कट कर दूँगा, जो ऑलरेडी हमारे पास है मैं उसको एडिट करने लगा हूँ। तो यहाँ पे ये वंडर वंडरफुल गिफ्ट की बजाय मैं फॉर एग्जांपल कर देता हूँ टूरिज़्म कंपनी एन वाई, जो कि टूरिज्म की company, explore the colourful world, explore the, for example मैं कर देता हूँ वंडरफुल वर्ल्ड, वंडरफुल वर्ल्ड। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है वंडरफुल वर्ल्ड, तो यहाँ पे हमने इसको चेंज कर दिया है। मैं इस पर क्लिक करूँगा, यहाँ पे हमने इसके हेडिंग को चेंज कर दी। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे टेक्स्ट है, मैं इसको फॉर एग्जांपल कंट्रोल ए करके इसको ये कर देता हूँ और यहाँ से मैं टेक्स्ट कोई भी उठा लेता हूँ, फॉर एग्जांपल चैट जीपीटी से, यह भी कर सकते हैं कंटेंट के लिए। तो मैं लिखूँगा डिस्क्रिप्शन। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे चैट जीपीटी ने जो है पैराग्राफ दे दिया कंप्लीट। तो मैं यहाँ से इसको कॉपी कर लूँगा, इसमें इसने बहुत ज़्यादा डिटेल्स डाल दी हैं, so I will not copy that, I just copy this text. तो कंट्रोल सी करेंगे हम and then control V over here, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टेक्स्ट हमारा आ गया है। यहाँ पे हमारा टेक्स्ट आ गया जो कि हमने वहाँ से कॉपी किया था। अब यहाँ पे उसको मज़ीद एडिटिंग वगैरह कर सकते हैं, उसका फ़ॉन्ट और ये चीज़ें। फॉर एग्जांपल अब यहाँ पे स्टाइल पे अगर हम आ जाएँ तो यहाँ पे टाइपोग्राफी कलर मैं इसको ग्रीन करना चाहता हूँ, सो इट्स नाउ ग्रीन, और टेक्स्ट कलर ना।
तो यहाँ पे हम इसकी कंप्लीट एडिटिंग कर सकते हैं कि हमारा टेक्स्ट जो है किस तरह से दिखेगा। तो मैं इसको यहाँ इस तरह से कर रहा हूँ और height default, fit to screen, fit to screen करेंगे तो इस तरह आ जाएगा। मैं तो यहाँ मैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ही रहने दे रहा हूँ। एंड हम अब नीचे आएंगे, यहाँ पे आप इमेज चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपने यहाँ पे चूज़ इमेज, तो मैं यहाँ पे चूज़ इमेज पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मैं ये वाला इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे भी एक्चुअली सेम इमेज आ गया। बेसिकली आप फॉर फॉर इंस्टेंस मैं ये चीज़ें कर रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि आप किस तरह से जो है एलिमेंटर को यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पे जो है एडिटिंग कर सकते हैं आप चीज़ों की। So it's not really hard, तो you can learn and you can learn from our channel. We will upload more videos in future for this on this uh, specific topic. So stick to the channel and uh, subscribe to our channel, like, share and uh, comment. Uh, thanks for watching. Allah Hafiz.